हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम फिर से बात करेंगे Brightcom Group की, BCG के नाम से जो जाना जाता है और अच्छा मोमेंटम जिसने गेन किया, लगभग दो ढाई रुपये के आसपास का जो शेयर था आप देख सकते हैं यहाँ पर। और उसके बाद जो है इसने जो रफ्तार पकड़ी और आप देखेंगे लगभग सवा सौ रुपये तक भी ये जो स्टॉक आता हुआ नजर आया। और उसके बाद जो करेक्शन हुई है वो भी आप देख सकते हैं, एक सौ बाईस रुपये नब्बे पैसे का इसने हाई बनाया और अभी ninety eight point three five के आसपास काम कर रहा है। जो इसने लो बनाया वो ऑलमोस्ट फिफ्टी रुपीज़ के आसपास के लो बनाए, fifty two point nine five, और अब जो है नाइन्टी एट के आसपास काम कर रहा है। तो किस टाइप से ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और कहाँ पर ये ब्रेकआउट दे सकता है उसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले देखिए जो इस, अ, शेयर ने है, अ, एक सौ बाईस रुपये नब्बे पैसे का एक हाई लगाया और उसके बाद जो, अ, देखेंगे नीचे आता हुआ नजर आया, अगेन ऊपर गया, फिर थोड़ा सा नीचे आया, अगेन ऊपर, और उसके बाद जो नीचे आया अगेन ऊपर जाता हुआ नजर आया, बट ऊपर के लेवल पे सस्टेन नहीं हो पा रहा है। अब ये ऊपर की जो एक ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं इस टाइप से ड्रॉ की है मैंने, बट अभी जो स्टॉक है इसके आसपास ही है, इसके ऊपर बना हुआ है। अगर इस लाइन को ये ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है नीचे आता हुआ नजर आ सकता है, मतलब ऊपर के लेवल पे सस्टेन नहीं कर पाएगा। ऊपर के लेवल इसको निकालने जो जरूरी है वो है एक सौ दस रुपये के लेवल, एक सौ दस, एक सौ ग्यारह रुपये के लेवल, उसको अगर निकालता है, ऊपर मेंटेन करता है, तब ये स्टॉक अगेन जो है एक सौ पच्चीस रुपये और then उसके ऊपर भी जाता हुआ नजर आ सकता है। बट अगर ये इस लेवल को, अ, नहीं निकालता है तो नीचे के लेवल जो है नाइन्टी फोर रुपीज़ काफ़ी इसके लिए अहम होगा। अगर नाइन्टी फोर रुपीज़ को ये ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है एटी वन रुपीज़ तक भी जाता हुआ नज़र आ सकता है, जो कि इसका जो ये ट्रेंड लाइन है इस पे सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा। तो अभी चांसेस हैं कि हो सकता है ये इसी ट्रेंड लाइन के आसपास थोड़ा सा कंसोलिडेट करे, ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस टाइप से ही हाँ, थोड़ा कंसोलिडेट करे, टाइम स्पेंड करे, और हो सकता है कि नाइन्टी फोर के आसपास स्टॉक जो है आता हुआ नजर आए। बट अगर नाइन्टी फोर को ब्रेक करता है तो थोड़ा सा वीकनेस इसके अंदर आती हुई नजर आएगी, जो कि इसको एटी वन रुपीज़ तक भी लाती हुई नजर आ सकती है, स्लो एंड स्टडी। बट ऊपर के लेवल इसको जब निकालने हैं एक सौ दस और एक सौ ग्यारह का जो जोन है उसको निकालना काफ़ी जरूरी है। उसके बाद ही इसके अंदर कोई अप ट्रेंड स्टार्ट होता हुआ नजर आएगा, जो इसे एक सौ पच्चीस रुपये और then इससे फर्दर भी काफ़ी आगे ले जा सकता है, जिसको हम बाद में रिव्यू करेंगे। बट अभी जो स्टॉक है, अ, किस लेवल पे आता है नीचे उसको देखना काफ़ी जरूरी होगा, या फिर यहीं से बाउंस बैक करके ऊपर की तरफ निकलता है। दोनों ही चीज़ें हमें देखनी जरूरी हैं और इसके अंदर स्टॉप लॉस लगा के ही आपको, अ, कोई भी पोजीशन बनानी है, ये एक अहम बात है। Thank you, धन्यवाद।